इधर Haryana Police के सूत्रों ने दावा किया कि Nasir Junaid हत्याकांड में आरोपी Monu Manesar Lawrence Bishnoi गैंग में शामिल होना चाहता था। सूत्रों का दावा है कि गैंग में शामिल होने के लिए वो लगातार लॉरेंस के भाई अनमोल बिश्नोई के संपर्क में था। मतलब मोनू गैंगस्टर बनने की फिराक में था। और Haryana Police के सूत्रों के मुताबिक गैंगस्टर बनने के लिए वो लॉरेंस गैंग में शामिल होने की कोशिश में जुटा था। सूत्रों का दावा है कि इसके लिए Monu Manesar पिछले कई दिनों से लॉरेंस के भाई अनमोल बिश्नोई के संपर्क में था।
अनमोल बिश्नोई मूसेवाला हत्याकांड में आरोपी और उसके अमेरिका के कैलिफोर्निया में छुपे होने की खबर है।
पुलिस सूत्रों के मुताबिक गिरफ्तार होने से पहले 10 सितंबर तक दोनों के बीच सिग्नल ऐप से बातचीत हुई थी, लेकिन 12 सितंबर को हरियाणा के मानेसर से मोनू को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस को उसके पास से एक मोबाइल मिला था, जिसकी जांच के बाद मोनू और लॉरेंस गैंग का कनेक्शन सामने आ गया। हालांकि बाद में Haryana Police ने उसे Rajasthan Police को सौंप दिया था। उधर यूएई के डिप्टी पीएम की तरफ से दिखाए गए एक नक्शे से पाकिस्तान बुरी तरह तिलमिला गया, क्योंकि इस नक्शे में पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर को भारत का हिस्सा बताया गया, जिससे पाकिस्तान को करारा झटका लगा। यूएई के डिप्टी पीएम ने India Middle East Europe corridor के बारे में जानकारी देते हुए एक वीडियो ट्वीट किया, जिसमें पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर को भारत के नक्शे में दिखाया गया। इस वीडियो में प्रधानमंत्री मोदी समेत अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन भी दिखाई दिए,
के बाद पाकिस्तान को भी इस बात के संकेत मिल गए कि पीओके के मुद्दे पर अब उसकी दाल नहीं गलने वाली।
क्योंकि यूएई के दिखाए इस नक्शे से उसका फैलाया प्रोपेगेंडा पूरी तरह फेल हो गया, जिससे पाकिस्तान बौखला गया। यूएई इससे पहले भी भारत सरकार के साथ मिलकर कश्मीर में एक मॉल बनाने के लिए करोड़ों रुपए के निवेश का फैसला ले चुका है। इस बीच पाकिस्तान में चुनाव टालने के फैसले ने अमेरिका को भी परेशान कर दिया, क्योंकि वहां शहबाज शरीफ के इस्तीफे के बाद से कार्यवाहक सरकार काम कर रही है और दूसरी तरफ विपक्ष भी लगातार वहां चुनाव करने की मांग पर अड़ा हुआ है, जिसके लिए इमरान खान की पार्टी पीटीआई ने वहां की सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी लगाई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई की इस मांग को ठुकरा दिया। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक वहां सरकार का कार्यकाल खत्म होने के 90 दिन के अंदर चुनाव कराने का नियम है, लेकिन आरोप है कि पूर्व प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की नसीहत पर वहां के चुनाव आयोग ने इसे अगले साल तक टाल दिया।
क्योंकि पाकिस्तान के चुनाव आयोग ने दलील दी कि वहां नए चुनाव नई जनगणना के बाद ही कराए जाएंगे।
और माना जा रहा है कि इसमें कम से कम मार्च तक का वक्त लगेगा। लेकिन अमेरिका ने इस पर आपत्ति जताई और यह दलील दी कि अगर वहां जल्द चुनाव न कराए गए तो हालात काबू से बाहर हो जाएंगे। यही वजह रही कि अमेरिका ने पाकिस्तान के राष्ट्रपति से वहां जल्द से जल्द निष्पक्ष चुनाव कराने की अपील की। इधर खबर है कि पाकिस्तान की सरकार कंगाली की वजह से विदेशों में मौजूद अपने राजनयिकों को सैलरी तक नहीं दे पा रही। पाकिस्तानी अखबार the news international में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक कई देशों में मौजूद पाकिस्तानी राजनयिकों को महीनों से वेतन का भुगतान तक नहीं किया गया है और इसके पीछे की वजह पाकिस्तान की तंगहाली को बताया गया। ऐसा इसलिए क्योंकि विदेशों में काम कर रहे पाकिस्तान के इन राजदूतों को अमेरिकी डॉलर में वेतन का भुगतान किया जाता है और पाकिस्तान का विदेशी मुद्रा भंडार लगभग पूरी तरह खत्म हो चुका है,
जिसकी वजह से कई देशों में मौजूद पाकिस्तान के राजनयिकों को पिछले कई महीनों से वेतन ही नहीं मिला।
और आशंका जताई गई कि यह समस्या अगले कुछ महीनों तक भी जारी रहेगी। जिसके बाद पाकिस्तानी अखबार the news international ने दावा किया कि अमेरिका, हांगकांग और सिंगापुर जैसे देशों में मौजूद पाकिस्तानी राजनयिकों ने तो नौकरी छोड़ने का मन तक बना लिया।